Good morning everyone, welcome back to the channel. तो बस ये मॉर्निंग का टाइम है यार, उसका हॉर्लिक्स बना रही हूँ मैं। उसको बिठा दिया मैंने उठा के सोफे पे, वो पानी वानी पीकर बैठ गया है और उसके बाद उसको मैं हॉर्लिक्स दे दूँगी। और ये है मेरा आंवला और एलोवेरा जूस जो मैं लेती हूँ वो। उसके बाद फिर उसका टिफ़िन मैंने बनाया था पेन केक, और साथ में उसको मैंने थोड़ा सा ये जो रोल केक होता है रेडीमेड वो दे दिया था। दो टिफ़िन होते हैं उसके। उसके बाद उसके स्कूल जाने के बाद मैं लग गई थी घर के कामों में, पूरा घर थोड़ा सा मॉर्निंग में फैला हुआ रहता है। तो सबसे पहले मैं आ गई थी चाय बनाने के लिए अपने और हस्बैंड के लिए। तो मैं तो गुड़ वाली चाय ही पीती हूँ, तो चाय जब अच्छी से बन जाती है तो फिर मैं एक चम्मच गुड़ डाल लेती हूँ अपने कप में। उसके बाद फिर हस्बैंड के चाय में मैं चीनी ऐड करती हूँ। तो अब देख रही हूँ मैं किचन में कैसे क्या मुझे करना है। तो जो और उसके नाश्ते के लिए मैंने बैटर बनाया था ना पेन केक का, वो थोड़ा सा बच जाता है, तो हम लोग वही नाश्ता में उसको ले लेते हैं, बना के रख लेती हूँ मैं। और उसके बाद फिर मॉर्निंग में घर के सारे काम, घर को समेटना, उसके बाद फिर पूरी क्लीनिंग वगैरह। तो मेरी कोशिश रहती है ना कि मैं फटाफट से सारा काम निपटा लूँ, सारा क्लीनिंग वगैरह, घर को अच्छे से अरेंज करके उसके बाद मैं आराम से ना लंच वंच बनाती हूँ। तो क्या होता है ना, एक बार नहा के मैं फ्री हो जाती हूँ, फिर आराम से मैं लंच भी बनाती रहती हूँ और इधर उधर के जो काम होते हैं वो भी देखती रहती हूँ मैं। तो बस अभी मैं तसल्ली से बैठ के चाय पीऊँगी, उसके बाद में फिर आगे का काम करूँगी। तो चाय पीने के बाद मैं आ गई थी बेडरूम समेटने के लिए, क्योंकि यहाँ पे इतनी ज़्यादा बारिश हो रही है ना कि थोड़ी बहुत ठंड भी लग रही है। तो ये पतली वाली कंबल जो होती है ना वो हम लोग ओढ़ रहे हैं। तो बस यही है, सारा फैल जाता है बेड वगैरह और उसके स्कूल जाने के बाद। तो पहले मैं इसको अच्छे से असेंबल कर लूँगी अपने बेडरूम को, उसके बाद मैं डस्टिंग करते ही चली जाती हूँ। जैसे कि अगर मैं बेडरूम क्लीन करने आई ना तो साथ में जैसे बेड बनाती हूँ तो मैं फिर ड्रेसिंग टेबल, टेबल, मिरर सब कुछ सब डस्टिंग करते हुए मैं निकलती हूँ, ताकि सारा काम ना एक साथ होते जाए। जैसे एक रूम हो गया, फिर किचन हो गया, फिर हॉल हो गया, ऐसे करते चली जाती हूँ मैं। तो बस बेडरूम क्लीन करने के बाद फिर मैं चली जाऊँगी जो डाइनिंग स्पेस है, लिविंग रूम, उसका सोफ़ा वगैरह सारा, डाइनिंग टेबल सारा क्लीन व्लीन करके उसके बाद मैं झाड़ू लगाऊंगी। झाड़ू के बाद फिर मैं पोछा वोछा लगा के मैं नहा लेती हूँ। तो बस यही क्लीन करना है। और तीन दिन पे तो तीन से चार दिन के तो के बाद तो बेडशीट चेंज करना ही पड़ता है। और टावल भी मेरे मेरे घर में ना हमेशा तीन टावल निकले ही रहते हैं, हस्बैंड के, मेरे और आरुष के। तो टावल भी, भी मैं जब मशीन लगाती हूँ ना बेडशीट तीन चार दिन पर, तो मैं टावल भी साफ़ करती रहती हूँ। तो बस यही था। अभी बेडरूम क्लीन करके फिर मैं एक बार बालकनी में देख लूँगी कि कबूतर वगैरह ने पोटी कर दिया होगा ना, तो फिर से मैं उसको क्लीन कर दूँगी पानी से, नहीं तो मैं इसको दो तीन दिन पे आ, क्लीन करती हूँ। तो बस यही था। अभी बेडरूम क्लीन हो गया था। उसके बाद आ गई थी मैं जो रात को तो मैं मोस्टली सारे बर्तन क्लीन कर लेती हूँ, लेकिन सुबह से जो चाय के और उसके टिफ़िन वगैरह के बर्तन होते हैं ना, वो जमा हो जाते हैं तो वो मैं झाड़ू पोछा करने से पहले क्लीन कर लेती हूँ। और ये चाय पत्ती वाली डिब्बा जो होती है वो थी एंड ये बिस्किट्स नमकीन थे ना, वो सब मैंने देख लिए थे तो सब खाली हो गया था तो उसको भी मैं अच्छे से क्लीन करके रख लूँगी ताकि फिर जो नया मैं लेकर आऊँगी उसको इसमें भर सकूँ। तो अभी बारिश हो रही है ना तो सब कुछ सूखने में भी थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है, कपड़े सूखने में भी प्रॉब्लम हो रही है। तो बस यही सब क्लीन करना था, क्लीन करके अब मैं लगाऊँगी फटाफट से झाड़ू। झाड़ू लगाने के बाद फिर मैं पोछा लगाऊँगी। पोछा ना अगर एक दिन ऐसा लगता है ना कि नहीं लगाऊँ लेकिन मन ही नहीं मानता है तो रोज़ पोछा करना ही पड़ता है। और ये सब मैं सारा पोंछती रहती हूँ, पानी वानी मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद कहीं गिरा रहे। और सारा मतलब किचन दिन में कितने बार क्लीन होता है उसकी तो कोई गिनती ही नहीं है। और सिंक भी कितने बार साफ़ होता है तो पूरा झाड़ू लग चुका था। और ये किचन की बालकनी है, यहाँ पे मैं सारा जो ये कूड़ा होता है वो उठा के डस्टबिन में डाल के उसके बाद फिर मैं यहाँ पे अच्छे से ये झाड़ू लगा के और एक बार किचन को मैं पानी से वाइप कर लेती हूँ क्योंकि बालकनी से अटैच है तो सारा पानी बालकनी में चले जाता है इसलिए। एक बार मैं किचन को बालकनी से बालकनी में वाइप कर लूँगी। उसके बाद आज मैं बना रही हूँ जो kelakofta है वो तो जो केले मैंने सब्ज़ी ऑनलाइन मंगाए थे ना वो केले थे, इसको अच्छे से वॉश कर लिया मैंने। वॉश करने के बाद मैं उसके बाद इसको बॉयल्ड होने के लिए छोड़ दूँगी। तो इसमें बस दो सीटी लगती है, ज़्यादा सीटी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो सुबह अगर जल्दी उठ जाओ ना, मुझे ऐसा लगता है अगर सुबह जल्दी उठ जाओ ना तो काम भी फटाफट से सारे हो जाते हैं। और सुबह उठना तो हो, हो ही जाता है क्योंकि आरुष का स्कूल होता है ना तो मुझे उसके अकॉर्डिंग ही उठना होता है। तो मैं छः बजे कितना भी कुछ हो जाए, कितनी भी नींद आ रही हो, मन अलसा रहा हो ना, फिर भी छः बजे तो उठना ही पड़ता है। तो छः बजे से मैं काम में लग जाती हूँ ना तो मेरे काम बिल्कुल टाइम से हो जाते हैं। तो बस केला को ना मैंने मैश कर लिया था छीलकर। अब इसमें प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च डाल के मैं पीस लूँगी। साथ ही में मैंने सारे मसाले पीस लिए हैं। और केला अगर गर्म में ही आप उसका छिलका हटाकर मैश कर लोगे तो अच्छे से ईजिली वो सॉफ्ट मैश हो जाता है, वरना बाद में गुठली हो जाती है ठंडे होने के बाद। उसके बाद फिर ये जो मसाले थे उसमें थोड़ा सा ना आप जो धनिया पत्ती की डंठल होती है ना वो भी ऐड करके देखिएगा, ग्रेवी बहुत टेस्टी बनती है। और उसके बाद मैंने इसमें टमाटर भी ऐड कर दिया। सारे मसाले जो होते हैं ना फटाफट वाले, वो मैंने जो झटपट वाले होते हैं वो पीसे थे, अलग अलग मैंने बिल्कुल भी नहीं कुछ भी पीसा था, आ, साथ में ही पीस लिया था। एंड उसके बाद ये केला जब ठंडा हो गया था ना, उसके बाद इसमें दो से ढाई चम्मच मैंने बेसन ऐड किया। बेसन ना थोड़े से देख कर ऐड करना है क्योंकि ज़्यादा बेसन ऐड कर दोगे ना फिर वो बेसन बेसन वाला फ्लेवर आ जाता है, केले का वो जो कोफ्ते वाला फ्लेवर होता है वो नहीं आता। अब इसमें मसाले मैं ऐड करूँगी जिसमें मैंने हल्दी, मिर्च, धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ी सी हींग, उसके बाद अजवाइन क्रश करके डाल दूँगी, थोड़ी सी कसूरी मेथी, इन सबको मैं अच्छे से डाल के।
इसको ना मैं गूँथ लूँगी, क्योंकि केला जब ठंडा हो जाता है ना तो वो ड्राई हो जाता है काफ़ी। तो अगर आपको पानी की जो एक रिक्वायरमेंट लगे तो आप इसमें ज़रूर थोड़ा सा पानी ऐड कीजिएगा। उससे क्या होगा ना कि कोफ्ता जो है ना वो काफ़ी फ्लफ़ी और सॉफ्ट बनेगा। अगर आप इसको इसमें थोड़ा पानी नहीं डालोगे ना तो ऐसे भी चाहो तो बना सकते हो, बट थोड़ा सा पानी इसमें डालने से ना कोफ्ता जो है काफ़ी फ्लफ़ी एंड सॉफ्ट बनता है और बहुत टेस्टी बनता है। तो बस ये इसको मैंने ऐसे ही सारे मसाले डाल के मिक्स कर लिए हैं। उसके बाद आप चाहे तो इसमें हरी मिर्च भी ऐड कीजिए। हरी मिर्च मैं और उसके कारण ऐड नहीं करती हूँ, उसके मुँह में चला जाता है और तीखा लग जाता है। उसके बाद फिर मैंने इसमें एक कढ़ाई ले ली थी, उसमें सरसों तेल मैंने डाल दिया था। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है और सारे कोफ्ते जिस शेप का आप बनाना चाहते हो बना सकते हो। तो सारे कोफ्ते मैं अच्छे से तल लूँगी और सारे कोफ्ते बनाने के बाद मसाला भी मैंने पीस लिया था। अब इसकी बाद में ग्रेवी लगा लूँगी मैं और मेरा यम्मी सा लंच बन के तैयार हो जाएगा। बहुत अच्छा लगता है ना सारा काम वाम सुबह फटाफट से निपट जाए, उसके बाद आराम से टेस्टी सा लंच भी बन जाता है और टाइम भी बहुत सारे बच जाते हैं काम के। तो बस थोड़ा सा मैनेजमेंट करना पड़ता है, थोड़ा सा ना आपको जल्दी उठना पड़ता है। अगर आप और उसके स्कूल जाने के बाद अगर मैं लेजी हो जाऊँ ना तो फिर मेरा बहुत काम ऐसा है कि नहीं हो पाता है। सोचती रह जाती हूँ करना है करना है करना है, बट हो ही नहीं पाता है। इसलिए मैं लगातार करती रहती हूँ ना, फिर सारा काम लंच वंच करने के बाद में थोड़ी देर एक आध घंटा मैं आराम कर लेती हूँ, कुछ जो करना होता है मेरा खुद का काम वो मैं कर लेती हूँ, लेकिन मैं सुबह से लग के पूरा काम कर लेती हूँ तो सारा काम हो जाता है मेरा। तो सारे कोफ्ते ऐसे ही मैंने तल लिए हैं। अब सारे कोफ्तों को मैं निकाल लूँगी, उसके बाद में फटाफट से इसका ग्रेवी लगाऊँगी। तो ग्रेवी लगाने के लिए जो सारे मसाले मैंने तैयार कर लिए थे वो मसाले मैंने रख लिए हैं। उसके बाद से फिर ये सारे कोफ्ते अभी बिल्कुल रेड रेड ऐसे भी खाओगे ना, ये ड्राई कोफ्ता जो है ना, ये ऐसे भी आप खाओगे ना तो बहुत टेस्टी लगता है खाने में। तो आरुष को तो ऐसे ही बहुत पसंद लगता है, चार पांच उसने ऐसे ही ड्राई ही खा लिया था, उसको बहुत टेस्टी लगा था खाने में एक्चुअली। तो आ, बस केले का कोफ्ता ना हम लोग मतलब आ, महीने में एक एक या दो बार तो मैं बना ही लेती हूँ, बहुत टेस्टी लगता है खाने में इसलिए। और उसके बाद सब ये तो मैंने तल लिया है, एक लॉट मैंने अभी तला था, उसके बाद दूसरा लॉट मैंने इसके बाद तला था। अब उसी आ, आ, जो तल लिया था, अब दूसरी वही तेल मैंने ऑयल ले लिया है इसमें, उसमें हींग डाला, एक तेज़पत्ता डाला, थोड़ा सा दालचीनी का पाउडर, एक सॉरी दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची, दो तीन लौंग, दो छोटी इलायची और जो एक स्टार फूल होता है वो मैंने डाला था। अब इसमें हल्दी और मिर्ची मैंने पहले डाल दिया है क्योंकि जो मसाले डालूंगी ना वो उड़ेगी नहीं, इसलिए तो मैंने इसमें वो पहले डाल दिया। उसके बाद जो ये मैंने मसाला पीस के रखा हुआ है वो सारा मसाला मैंने इसमें डाल दिया है। अब सारे मसाले को मैं अच्छे से भूनूंगी। भूनने के बाद ना फिर मैं इसको इसमें और भी जो सामान है वो मैं अच्छे से भून के फिर मैं तैयार करूँगी। तो बस ये सारा मसाला डालने के बाद इसको मैं खूब अच्छे से भूनूंगी। अभी ढक के मैं तीन चार मिनट ढक ढक के मैं इसको भूनूंगी। थोड़ा सा प्याज को भूनने में ना, कोई भी प्याज की ग्रेवी बनाने में ना थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ता है, क्योंकि प्याज जब तक ड्राई ना हो, लाल ना हो ना भून के ना, तो वो टेस्ट नहीं आता।
तो बस थोड़ा सा मैं इसको आराम से ऐसे ही भूनूँगी, थोड़ा सा टाइम देकर। उसके बाद ये ढक ढक के मैंने देख, आप देखो कि मैंने सारा जो मसाला होता है वो भून लिया है। उसके बाद और भी जो मसाले होते हैं वो इसमें मैं ऐड करूँगी। जो मसाले, धनिया पाउडर है, गरम मसाला है, जीरा पाउडर है, ये सारी चीज़ें मैं बाद में इसमें ऐड करूँगी। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, ये सारी चीज़ें मैं इसमें बाद में मैंने ऐड किया था। अब इन सबको फिर से मैं ढक के अच्छे से भूनने के लिए छोड़ दूँगी। और मसाला अगर आप बड़े बर्तन में भूनो ना तो भूनती भी जल्दी है। और ग्रेवी के लिए तो मैं आपको हमेशा ही बताती हूँ कि मैं गर्म पानी ही यूज करती हूँ ग्रेवी के लिए। तो बस गर्म पानी में उधर केंट में डाल दिया था और फटाफट से इसमें मैंने एक डाला है बिल्कुल चिकन मसाला या मटन मसाला या गरम मसाला जो भी आप डालना चाहो वो डाल दो। और साथ में कसूरी मेथी डाला है मैंने। अब मेरा मसाला जो है वो बिल्कुल ही भून कर तैयार हो चुका है। अब मैं इसमें पानी ऐड करूँगी और कसूरी मेथी डालने से वैसे भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और मसाले पीसने में ना धनिया पत्ता का जो डंठल होता है वो आप ज़रूर ही पीसिएगा, बहुत अच्छा उसका टेस्ट आता है। उसके बाद जो गर्म पानी होता है, मैं हमेशा आपको बताती हूँ कि मैं गर्म पानी यूज करती हूँ ग्रेवी के लिए, तो गर्म पानी मैंने इसमें डाल दिया है। अब इसको अच्छे से मैं चला लूँगी, चला के मैं इसमें थोड़ा सा और गर्म पानी डालूँगी। ग्रेवी आपको ना अपने अकॉर्डिंग आप रखो, आपकी क्वांटिटी कितनी चाहिए, आपको रोटी के साथ खाना है या फिर चावल के साथ खाना है। तो हमें चावल के साथ खाना था तो हमने थोड़ा सा मैंने ज़्यादा पानी डाला था। अब इसको अच्छे से बॉयल होने के लिए मैंने छोड़ दिया। जब ये अच्छे से बॉयल हो जाएगा फिर मैं जितने भी कोफ्ते हैं वो इसमें ऐड कर दूँगी मैं। अब बस उसके बाद ना मुझे दो से तीन मिनट ही इसको रखना है, क्योंकि ये कोफ्ते ना ऑलरेडी बहुत सॉफ्ट होते हैं। आप इसमें इसको ज़्यादा पकाओगे तो ये सारे टूट जाएंगे और केला का कोफ्ता जो होता है ना वो सारा जो ग्रेवी होता है उसको सोख लेता है, अच्छे से ऑब्जर्व कर लेता है। तो ये मेरा कोफ्ता बन के तैयार है। इसको धनिया पत्ता के साथ मैं कर दूँगी गार्निश। बहुत यम्मी एंड टेस्टी सा मेरा लंच बना था। तो ये था मेरा मॉर्निंग से लंच बनाने तक का रूटीन। अगर मेरे चैनल पे नए हैं ना, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, क्योंकि मैं अपने डेली के ब्लॉग लेकर आती हूँ और मैं रेसिपी, खाना, अपना रूटीन, क्लीनिंग रूटीन सारा चीज़ मैं शेयर करती हूँ। और ये है मेरा यम्मी सा लंच, चावल और कोफ्ता। आज मैंने पापड़ वापड़ कुछ नहीं बनाया था। तो चलिए फिर मिलते हैं कल के नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक टाटा बाय बाय।